नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्योलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें भगवान सिक्रिषन के नुशार मनुष्य को उसके कर्मों का फल अवस्य ही मिलता है चाहे हूँ अच्छे कर्म करे या बुरे चाहे इस जन्मे हुए आगले जन्म में उसकी द्वारा किये गया अच्छे बुरे कर्मों का फल उसे किसी ना किसी मात्यम सी अवस्य ही प्राप्त होता है कई वार मनुष्य अपने भागी के कारें धर्वान बन जाते हैं इसके पीछे उनके पिछले जन्म के पुर्णे ही सामिल होते हैं और उसका भागी चमक जाता है पिछले जन्म के कर्मों का प्रब तक्री देती है और इस जन्म के कर्म को पुर्सार्थ कहा जाता है जब मनुष्य को सदे हुँ पूरसार्थ करती रहना चाहिए क्योंकि बिना पूरसार्थ मनुष्य को कभी सफलता नहीं मिलता भगवान से किसने कहते हैं यदे मनुष्य निनंतर अच्छे कर्म करे और प्रयास करता रहे तो अपने भागे को भी बदल सकता है उसके जीवन से किसने द्वारा बताए गए इन चार कारियों को अवस्य करना चाहिए जो मनुष्य ये चार काम नित्य करता है उसे अवस्य सफलता मिलता है और उसके द्वारा बिस्ते जरम के किये गए पापकर्म नश्ठ हो जाते हैं तो चलिए जान लेते हैं उन कारियों के बारे में जो मनुष्य नितिय चार काम करता है उसे जीवन में कभी भी दरित्ता का सामना नहीं करना पड़ता तो आए जान लेते हैं पहली वात ब्रह्म मुरत में जागना भगवान सिक किष्ण कहते हैं ब्रह्म मुरत में जागना सबसी अधिक फल देता है यह ऐसा समय होता है जब सारा सं संसार अंदकार से प्रकास की और जाने की प्रतिक्षा में होता है इस वज़े संसार में सकरात्म कुर्जा सबसे अधिक मात्रा में उसरजित होता है एक मात्र ऐसा समय है जो मनुष्य के मन को भाय क्रोध आंकार इन सभी विकारों से उपर उठाता है और उसे सफल होने में उस की साहेता करता है इसलिए मनुष्य को चाहिए कि वो नित्र ब्रम मुरत में चाकर इस्वर का ध्यान करे और अपने कारे में लगा रहे दूसरी बात सुर्य को अर्ग देना स्रिष्टी का भी कई बार पिनास हुआ है परन्तु सुर्य देव सदा ही आकास में बिद्धिमान है सुर्य देव को मनुष्य की सभी जन्मों का ग्यान है इसलिए सुर्य की उपास ना करके मनुष्य अपने पिछले जन्म के पुर्ने कर्मों का फल इस जन्म में प्राप्त कर सकता है सुर्य देव को नित अर्ग देने से मनुष्य के जीवन से दरित्ता एवं नकरात्मक्ता का नाश्ठ होता है और मनुष्य सदेहु नत्ती करता है इसलिए यादि किसी मनुष्य को जीवन में कठिनायों का सामना करना पर रहा है कितने भी मेहनत करने के बाद सफलता प् वित्रे और पूजनीय माना गया है इसमें पीपल के वरिक्ष की पूजा करना सबसे अधिक महत्व है पीपल के वरिक्ष की पूजा से मनुष्य का भाग्यूद्य होता है और उसके जीगन में चल रही सभी परकार की परसानियों का अंत हो जाता है इसलिए मनुष्य नित्य प असनान करने से मनुष्य के पापकर्व नेश्ट हो जाती हैं। यदि आपके इस वीवन में परसान ही हैं तो आप इस चार उपाय अवस्च करें।